Hello guys, welcome to my YouTube channel MiK travellers. So आज मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ Mumbai, एक सपनों का शहर, और Mumbai के सबसे फेमस जगह गेटवे ऑफ़ इंडिया। तो गेटवे ऑफ़ इंडिया तो बहुत आ, बहुत जगह बहुत लोग जाते हैं, पर elephanta caves जो कि हिडन जेम है, जहाँ गेटवे ऑफ़ इंडिया से जा सकते हैं और वो बहुत लोग मिस करते हैं, तो आप मिस मत कीजिएगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो आखिर तक देखिए, स्किप मत कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, सो यहाँ तक हम कैसे जा सकते हैं? आप अगर अदर स्टेट से आ रहे हो तो भी आप दादर उतर सकते हो, और दादर से चर्च गेट की आपको एक लोकल मिलेगी जो कि बहुत ही चीप है, टेन रुपीज़ पर पर्सन होती है। आप कोई भी लोकल से स्लो या फास्ट से चर्च गेट स्टेशन आ सकते हो, और चर्च गेट स्टेशन के बाहर से ही आपको टैक्सी मिल जाएगी। यहाँ पे ऑटो नहीं चलती है, तो आप टैक्सी से आ, हम पांच लोग यहाँ पे जा रहे थे, तो हमने सेवेंटी टू फिफ्टी रुपीज़ के थ्रू एक टैक्सी आ जाती है, तो आप वहाँ से वैसे जा सकते हो। काफ़ी चीप है, कोई महंगा नहीं है, आप बार्गेनिंग कर कर लीजिएगा टैक्सी वाले भैया के साथ। ओके, सो ये सुंदर सी बिल्डिंग चर्च गेट है ना, काफ़ी अर्बन एरिया में से आता है, तो बहुत सारे वहाँ पे हेरिटेज बिल्डिंग्स आपको दिखेगी। आपको टैक्सी लगभग सिर्फ पाँच से दस मिनट के ही डिस्टेंस पे है चर्च गेट स्टेशन से लेके गेटवे ऑफ़ इंडिया, और ये है उसका एंट्री गेट पे आपको टैक्सी छोड़ देगी, और आपको थोड़ा वॉक फाइव मिनट का वॉक करके ये आप देख ही सकते हैं वीडियो में आगे हमें गेटवे ऑफ़ इंडिया दिख रहा है। गेटवे ऑफ़ इंडिया के लिए कोई भी एंट्री फीस नहीं है, यहाँ पे एंटर करने के लिए बिल्कुल फ्री है। ये संडे था हम जिस दिन गए थे, इसलिए काफ़ी गर्दी है यहाँ पे। ओके, सो हम अभी गेटवे ऑफ़ इंडिया के बाद जाने वाले हैं elephanta caves, तो उसकी टिकट हमें इस गेट पे ही लेनी पड़ती है। elephanta caves जाने के लिए हमें हम बोट राइड से जाएंगे, तो बोट राइड की जो फीस है वो है टू सिक्सटी। ये हमें टू सिक्सटी में लेके भी जाएंगे और वापस लेके भी आएंगे। वो हमें दोनों जो पॉइंट है वो गेटवे ऑफ़ इंडिया के ही रहेंगे। ओके, अब ये देख सकते हो ये ताज होटल है, उसके बाजू में जो होटल है जो लंबी सी दिख रही है वो भी ताज होटल ही है। काफ़ी लोगों का सपना होता है इस होटल में जाने का। Yes, is it's one of the famous and expensive hotel in Mumbai. You can see this, कितनी सुंदर है। ओके, गेटवे ऑफ़ इंडिया की अगर मैं हिस्ट्री बताऊँ आपको तो ये अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में टू दिसंबर नाइनटीन इलेवन में बनाया गया था for landing of King George and Queen Mary at Apollo Bunder in the Arabian Sea. ये अरेबियन सी का गेट है for India. Okay, Gateway of India stands for 85 feet. ये जो आप गेटवे गेटवे ऑफ़ इंडिया की जो हाइट देख पा रहे हो वो 85 फीट है। और ये ताज होटल है। ताज होटल तो सबको पता ही होगी। यस, और ये नई बनी है, ये भी ताज होटल ही है।
काफ़ी फेमस टूरिस्ट पॉइंट है ये इंडिया का। मतलब कोई भी अगर इंडिया सॉरी Mumbai आ रहा है तो इसको मिस करते ही नहीं है। मतलब यह तो मस्ट विजिट प्लेस में से आता है। ये ब्रिटिशर्स ने बनाया था आ, इंडिया में। ये काइंड ऑफ बंदर था जहाँ पे जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं हम चीज़ें बोट के थ्रू, उस लिए एक्चुअली ये बनाया गया था। ये ताज होटल। और ये मस्ट है पिक जो हम ताज होटल और गेटवे ऑफ़ इंडिया के ऊपर रख के जो खींचते हैं वो तो आप खींचे बिना जाइएगा ही नहीं, क्योंकि ये यहाँ पे ऐसी फोटो सब खिंचवाते हैं। काफ़ी फनी लगता है, but yes that's the truth. ये देख सकते हैं आप। दोपहर का टाइम था, थोड़ी गर्मी होती है यहाँ पे, बट बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे आने के लिए। मतलब इतनी गर्मी में भी बहुत सारे लोग थे यहाँ पे, देख सकते हैं आप। यस, आपको मैंने जैसे पीछे जो हमने टिकट लिया था बोट राइड का, तो हमने ये घूमने के बाद आपको ताज होटल के एग्जैक्ट साइड में ही बोट राइड बोट राइड के लिए एक लाइन मिलेगी। यहाँ पे दो टिकट आते हैं गाइज, एक 155 का, पर 155 का अगर आप टिकट लेते हो तो आपको हाफ एन आवर या वन आवर का वेट करना पड़ता है। हमने 260 वाली जो टिकट खरीदी थी, 260 वाली जो बोट राइड होती है वो कंटिन्यूसली चलती ही रहती है। आपको ईजिली आपको सिर्फ पाँच मिनट की लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा, दैट्स इट, आपको ईजिली वो मिल जाएगी। आप ये बोट राइड का टाइमिंग भी जान लीजिए, ये नाइन नाइन ओ क्लॉक मॉर्निंग से लेके थ्री ओ क्लॉक आफ्टरनून तक रहता है। थ्री थर्टी के बाद आप elephanta caves नहीं जा सकते। थ्री ओ क्लॉक तक लास्ट एक बोट रहेगी, वो आपको elephanta caves छोड़ देगी और वहाँ से आप रिटर्न फाइव थर्टी तक आ सकते हो। फाइव थर्टी वहाँ से एक लास्ट बोट निकलेगी, फाइव थर्टी तक आपको वापस गेटवे ऑफ़ इंडिया आ जाना पड़ेगा। वहाँ की केव्स जो है वो बंद हो जाती है, आप ये देख सकते हो। और एलिफ जो ताज होटल मतलब गेटवे ऑफ़ इंडिया से ये बोट राइड निकलती है और वो elephanta caves हमें एग्जैक्ट अप्रॉक्सीमेटली एक घंटा हमें वहाँ पे लगता है, क्योंकि टेन किलोमीटर्स का डिस्टेंस है गेटवे ऑफ़ इंडिया से लेके elephanta caves तक। तो पर रास्ता इतना खूबसूरत है ना कि आपको समझ में भी नहीं आएगा कि वो एक घंटा कैसे बीत गया। एक तो मतलब ये अरेबियन सी है और उसमें से सारे जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होते हैं जो चीज़ें उनके उनके बड़े बड़े शिप्स है, जो ये लोकल शिप्स जो चल रही रहती है Elephanta to gateway of India की वो शिप्स है। मतलब इतना सुंदर लगता है देखने के लिए, चारों तरफ एकदम गहरा ब्यूटीफुल ब्लू कलर का पानी आप ये देख सकते हो। और वन आवर की राइड के बाद आप फिर से जो elephanta caves का जो बंदर है ना वहाँ पे आप उतर जाओगे।
ओके, elephanta caves की अगर मैं बात करूँ तो एलिफेंटा में कुल सात गुफाएं हैं और माना जाता है कि जो आठवीं शताब्दी के आसपास इन गुफाओं की खोज राष्ट्र राष्ट्रकूट राजाओं के द्वारा की गई थी। और यहाँ मौजूद मुख्य गुफा जो है वो 26 स्तंभ है, जिसमें भगवान शिव को कई रूपों में बोलते हैं ना उकेरा गया है, मतलब उनका जो शिल्प काम किया गया है ना वो। और इन इनमें उनकी त्रिमूर्ति प्रतिमा सबसे आकर्षक है। जो जो त्रिमूर्ति अभी आपको आगे मैं दिखाऊंगी वीडियो में, वो बहुत सबसे इम्पोर्टेंट और आकर्षक प्लेस है यहाँ पे। ये जो पूरी केव्स है ना वो लॉर्ड शिवा मतलब भगवान शिवा को डेडिकेटेड है। सारे लॉर्ड शिवा के यहाँ पे अलग अलग तरीके के जो रूप होते हैं ना, हम बोलते हैं कि भगवान के रूप होते हैं, वो वो डेडिकेट किया गया है इन केव्स के थ्रू। अगर आपके साथ बच्चे हैं तो यहाँ पे उनको बहुत मज़ा आएगा। यहाँ पे काफ़ी बंदर भी देखने के लिए मिलते हैं, काफ़ी लोग उनको फीड करते हैं खाना वाना वगैरह ऐसा। ये रही, ये है गुफा। मतलब ऐसा बोलते हैं कि भारत की जो ऐतिहासिक जगह में आती है ना, तो काफ़ी शानदार जगह है, मतलब एकदम घूमने लायक, या फिर काफ़ी काफ़ी भीड़ थी, काफ़ी लोग देखने आते हैं यहाँ पे। आपको मतलब अगर आप बोट से उतरते हो ना तो आपको एक केव्स की जो फीस है ना वो फोर्टी रुपीज़ पर पर्सन है। मैं आपको बताना भूल गई थी, फोर्टी रुपीज़ पर पर्सन है, यहाँ पे आ सकते हो। और अगर फॉरेन टूरिस्ट रहेंगे तो सिक्स हंड्रेड पर पर्सन है। अभी देख सकते हो, मैंने सारी इन्फॉर्मेशन भी आगे रिकॉर्ड की है, आप वीडियो को पॉज करके अगर आपको पढ़ना रहेगा तो आप वो भी पढ़ सकते हो। ये देख, ये नटराज शिव है। और ये पर्यटकों का सबसे आकर्षण ऐसे बड़ा केंद्र माना जाता है। एलिफेंटा द्वीप महाराष्ट्र के मुंबई शहर में स्थित गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर दूरी पर, जैसे कि मैंने आपको बताया। एलिफेंटा को घारापुरी के नाम से भी जाना जा, जाना जाता है, जो कोंकणी मौर्य की द्वीपीय राजधानी थी। और एलिफेंटा नाम पुर्तगालियों द्वारा यहाँ पे बने पत्थरों के हाथी के कारण दिया गया था गाइस, कि ये यहाँ पे हाथी ऐसा पत्थर थे हाथी के साइज के, इसलिए इसको elephanta caves बोलते हैं। यह अनेक देवी देवताओं की मूर्तियां हैं और पहाड़ियों के काटाकर बना काट कर बनाया गया था ये मूर्तियों द्वारा। दक्षिण भारत की मूर्ति कला से प्रेरित है ये। ये शिवलिंग भी है यहाँ पे। और ये ये जो मैं बात कर रही थी ना त्रिमूर्ति, ये ऐसा लॉर्ड शिवा के तीन अवतार ऐसा बोलते हैं ना, वो है। ये देखने के लिए तो मतलब बहुत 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 शानदार थी ये मूर्ति। देखने में आपको वीडियो में ऐसे दिख रही है, पर आप अगर सामने से देखोगे ना काफी ह्यूज एकदम ऐसा कुछ बड़ा हम कुछ ऐसा देख रहे हो, पत्थरों से मतलब बनाया हुआ है शिल्प, पूरा शिल्प काम है ये, ना कि कोई डिजाइन या फिर ऐसा आ, कोई ऐसा आर्टिफिशियल ऐसा कुछ मशीनरी वैसा नहीं है, पूरा हाथ से बनाया गया है। इतनी सुंदर चीज़ है, पता नहीं उन लोगों ने कैसी बनाई थी।
यहाँ पे टोटल सात गुफाएं हैं, आप सारी गुफाएं घूमना, सब में कुछ ना कुछ देखने जैसा है, कुछ अलग अलग चीज़ें हैं। यहाँ पे जो नीचे लोग देख रहे हैं ना, वो जाली के पास खड़े रह के, वहाँ पे नीचे थोड़ा सा पानी था, वो वैसे देख रहे हैं। आप ये देख सकते हो, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे वॉचमैन्स वगैरह भी ऐसे अवेलेबल है, मतलब आपको अगर किसी को कुछ पूछना होगा तो आप अच्छे से गाइड कर देते हैं एंट्री एग्जिट का। ऊपर आपको खाने के लिए होटल्स वगैरह भी मिल जाएंगे। यहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर आप देख सकते हो, ये ड्रिंकिंग वाटर की भी अवेलेबिलिटी है। और उसके बाद हम जब वापस बोट राइड, मतलब पाँच साढ़े पाँच बजे हमने लास्ट बोट अपनी ली थी, वापस वो हमें हमें गेटवे ऑफ इंडिया ही छोड़ती है। और अब बहुत सुंदर सा ब्यूटीफुल सा, मतलब सन वाला सन सी वाला सनसेट तो कौन मिस करे। तो एकदम मज़ा आता है बोट में बैठ के, हम मस्त ऐसा सनसेट एंजॉय करते हुए वापस गेटवे ऑफ इंडिया जा रहे थे। अभी देख सकते हो ताज होटल, पानी से तो मतलब ऐसा लगता है कि पानी से तो शहर कुछ अलग ही दिख रहा है। मतलब मैं तो बोलूँगी कि अगर आप मुंबई आ रहे हो तो मस्ट मस्ट विजिट प्लेस है ये। और ये देख सकते हैं, अब ये नाइट व्यू है ताज होटल का, कितना शानदार, कितना सुंदर। ये सामने से देखने में तो काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। अभी देख सकते हैं, ये भी ताज होटल ही है। ओके, अगर आपने अगर आपने यहाँ वीडियो यहाँ तक देखी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।